कि अगर congress की सरकार बनेगी, मेरी माताओं बहनों, ये आपका मंगलसूत्र भी बचने नहीं देंगे। ये आपकी रोटी भी छीन रहे हैं, ये आपकी बेटी भी छीन रहे हैं और ये आपकी माटी को भी हड़प कर रहे हैं।
તમારી પાસે બે ભેંસ હોય તો એક ભેંસ congress વાળા કહે છે સરકારમાં આપી દો, એક તમારા છોકરાને આપવાની. કેમ તો અમારે એક ભેંસ અમારી વોટ બેંકમાં આપવાની છે.
दोस्तों, आपने बौखलाए हुए नेता देखे होंगे, डरपोक नेता देखे होंगे, नीच और ढीठ नेता भी देखे होंगे, लेकिन आजादी के बाद में और आज तक हमने किसी भी प्रधानमंत्री को इतना नीच, निर्लज, निकम्मा, ढीठ ऐसा नहीं देखा है और ना ही पढ़ा है, ना ही सुना है जो बेटियों के नाम पर राजनीति करने लग जाए। सोचिए जरा इस बात को कि देश की राजनीति के अंदर जिन चीजों को लेकर के कहा जाता था कि परिवार पर, बच्चों पर, बेटे बेटियों पर कोई राजनीति नहीं होगी, और यह मैं नहीं कह रहा हूं, ये चुनाव आयोग की आचार संहिता कहती है, जो आदर्श आचार संहिता जिसको हम कहते हैं, उस आदर्श आचार संहिता में यह लिखा हुआ है कि आप बच्चों के नाम पर राजनीति नहीं करेंगे, लेकिन बेटी के नाम पर राजनीति हो रही। वो बात अलग है कि नरेंद्र मोदी बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ की बात करते हैं, लेकिन जब महिला पहलवानों को घसीटा जा रहा था या बहन बेटियों के उत्तर प्रदेश से या और अन्य भाजपा शासित राज्यों से, उनके साथ में जब दरिंदगी की खबरें आती है तो मोदी चुप्पी साध लेते हैं। लेकिन अब झारखंड में जैसे ही नरेंद्र मोदी चुनाव प्रचार करने के लिए उतरते हैं तो वहां पर बेटी के नाम पर भी राजनीति करने लग गए। मतलब जब लोकसभा चुनाव के अंदर यह हो रहा था कि मंगलसूत्र पर आपसे वोट मांगे जा रहे थे, आपकी भैंस छीन ले जाएंगे, आपकी टोटी खोल करके ले जाएंगे, इस चीज पर जब आपसे वोट मांगे जा रहे थे तो हमें लगा था कि 2024 के लोकसभा चुनाव के हार के बाद में शायद मोदी जी ने सबक लिया होगा और भविष्य में वो मंगलसूत्र, महंगा, ये महंगाई पर वो कभी बात नहीं करते हैं, मंगलसूत्र या भैंस चोरी पर या टोटी चोरी पर बात नहीं करेंगे। उन्हें शायद इस बात का आभास हुआ होगा, एहसास हुआ होगा कि वो जो कर रहे थे वो गलत था, लोगों ने उसको स्वीकार नहीं किया और आप जो है वो सधी हुई राजनीति कीजिए, मुद्दों की राजनीति कीजिए, congress पर हमला कीजिए, जेएमएम पर हमला कीजिए, अखिलेश पर कीजिए, ममता बनर्जी पर कीजिए, लेकिन नैतिकता के साथ में कीजिए, क्योंकि आप देश के प्रधानमंत्री हैं। हमने बहुत गली भर, गली गली में जो है वो छुटभैये नेता देखे हैं, ढीठ नीच नेता देखे हैं, लेकिन प्रधानमंत्री को ऐसा नहीं होना चाहिए। प्रधानमंत्री की अपनी गरिमा होती है, प्रधानमंत्री का अपने एक तरीका सलीका होता है।
प्रधानमंत्री की बातों का वजन होता है, प्रधानमंत्री की बातों को देश और दुनिया में सुना जाता है। और प्रधानमंत्री अगर आ जाएं ये कहने के आपकी बेटी को वो लोग छीन करके ले जाएंगे, मतलब कभी आप हिंदू खतरे में वोट मांगते हैं, कभी आप बेटी खतरे में इस बात को लेकर के वोट मांगते हैं, और उन बातों को लेकर के अगर कोई आपसे सवाल कर ले कि आप ये बताइए झारखंड के अंदर कितनी बेटियां वो बाहर के घुसपैठ के करके बांग्लादेशी घुसपैठिए आकर के ले लूट करके ले गए, तो आप आंकड़ा दीजिए उसका, तो सांप सूंघ जाएगा, आंकड़ा नहीं मिलेगा। क्योंकि ये जो मामला है ये अंतर्राज्यीय मामला हो गया। बांग्लादेश के अगर घुसपैठिए आकर के, अगर मान लीजिए कि मोदी जी जिस बात को कह रहे हो सही बात है, तो बांग्लादेश के अगर घुसपैठिए आकर के झारखंड में अगर बेटी को लूट करके ले जा रहे हैं, तो यह मामला फिर केवल झारखंड तक सीमित नहीं रहता है, यह मामला तो फिर देश का मामला हो गया। और इसमें फिर जवाब मांगा जाना चाहिए गृह मंत्री से। गृह मंत्री से जब लव जिहाद पर जवाब मांगा गया था कि केरल में कितनी महिलाओं के साथ में लव जिहाद किया गया है, क्योंकि एक फिल्म आई थी ना लव जिहाद, और उसको लेकर के पूरी कहानी बनी गई। लेकिन जब इसी बात को लेकर के लव जिहाद के आंकड़े संसद में सरकार से मांगे गए, सरकार ने हाथ खड़े कर दिए। उन्होंने कहा कि हमारे पास में इस कानून के तहत ऐसा कोई मामला ही नहीं दर्ज हुआ है। अगर आपसे मोदी जी पूछ लिया जाए कि आपकी सरकार होते हुए, यानी सेंटर में तो आप ही की सरकार है ना, देश की लेट बेटियों को अगर कोई लूट करके ले जा रहा है तो कितनी बेटियों को अभी तक देश की बेटियों को लूट करके ले, ले जाया गया है, जरा आंकड़े बताइए आप, तो क्या कोई बता पाएगा? आज झारखंड के अंदर मोदी जी ने इस बात को कहा। आज झारखंड में मोदी जी कह रहे हैं कि आपकी बेटी को लूट ले जाएंगे, आपकी बेटी को जो है वो रो, रोटी को भी लूट ले जाएंगे, बेटी को भी लूट ले जाएंगे। मतलब हिमंता बिस्वा शर्मा और मोदी जी की भाषा, इन दोनों में कोई अंतर नहीं बचा है। हिमंता बिस्वा शर्मा भी यही बात कह रहे थे, वो कह रहे थे कि इरफान अंसारी आलम ये आपके जो है वो जमीन को लूटेंगे, सरकार को लूटेंगे, बेटी को लूटेंगे। और वही बात वहीं से आगे से मोदी जी ने कहनी शुरू कर दी। कायदे से कोई बड़ा नेता आता है, बड़ा नेता कहीं जाता है तो उसको एक नई लाइन खींचनी चाहिए, लेकिन मोदी जी ऐसा लगता है कि नीचता के स्तर में नीचे जितने उतर जाएं उतना कम है।
जब बेटियों के साथ शादी के नाम पर छल कपट होने लगे तो पता चलता है कि पानी सिर के ऊपर से गुजरने लगा है। जब घुसपैठ का मामला कोर्ट में जाए और प्रशासन इससे इनकार करे तो पता चलता है कि सरकारी तंत्र में ही घुसपैठ हो चुकी है।
ये आपकी रोटी भी छीन रहे हैं, ये आपकी बेटी भी छीन रहे हैं और ये आपकी माटी को भी हड़प कर रहे हैं।
बताइए आप क्या कहेंगे इसको? मोदी जी का ऐसा बयान आदमी सुने तो माथा पीट ले कि देश के प्रधानमंत्री की भाषा है। और दूसरी बात यह है, जो सवाल हम लोग यहां पर उठाते हैं, जो सवाल हम लोग पूछते हैं, वो टीवी media नहीं पूछता है। वहां पर तो मोदी की इस बयान की चर्चा ही नहीं होगी। मोदी के अच्छे अच्छे बातों को जो है खूब दिखाया जाता है, लेकिन जिन बातों को लेकर के मोदी जी से भी सवाल पूछे जाने चाहिए उन बातों पर जिक्र नहीं होता है। याद करिए, इसी तरह से मोदी जी ने मंगलसूत्र को लेकर के बयान दिया था और जिस सीट पर मोदी जी ने बयान दिया था मंगलसूत्र वाला, वो सीट भाजपा हार गई।
क्या उस संपत्ति को मेरी माता और बहनों की जिंदगी में सोना वो सिर्फ शो करने के लिए नहीं होता है, उसके स्वाभिमान से जुड़ा हुआ है। उसका मंगलसूत्र वो एक सोने का कीमत का मुद्दा नहीं है, उसके जीवन के सपनों से जुड़ा हुआ है। तुम उसे छीनने की बात कर रहे हो अपने मैनिफेस्टो में। गोल्ड ले लेंगे, सबको वितरित कर देंगे। और पहले जब उनकी सरकार थी उन्होंने कहा था कि देश की संपत्ति पर पहला अधिकार मुसलमानों का है। इसका मतलब ये संपत्ति इकट्ठी करके किसको बांटेंगे? जिनके ज्यादा बच्चे हैं उनको बांटेंगे, घुसपैठियों को बांटेंगे।
मोदी जी 2024 के लोकसभा चुनाव में जब उनको डर लग रहा था, एक हार का डर लग रहा था, कुर्सी जाने का डर लग रहा था, तब मंगलसूत्र के बयान पर ही नहीं रुके थे। उसके बाद में उन्होंने कहा कि अगर congress आई तो आपकी भैंस चोरी करके ले जाएगी। और ये बातें इसलिए सुननी और इसलिए याद रखनी जरूरी है क्योंकि इतिहास कभी ऐसी चीजों को ना तो भूलता है, और दूसरी बड़ी बात यह है कि ऐसी चीजों को बार-बार इसलिए सुनाते और दिखाते रहिए ताकि आने वाले लोग जो है वो इस बात को देख करके यकीन कर सकें कि एक प्रधानमंत्री ऐसा भी हुआ था जिसने भैंस चोरी को लेकर के चुनावी मुद्दा बना दिया था और विपक्ष की पार्टियों पर आपके मंगलसूत्र चोरी और भैंस चोरी का इल्जाम लगाया।
તમારી પાસે બે ભેંસ હોય તો એક ભેંસ congress વાળા કહે છે સરકારમાં આપી દો, એક તમારા છોકરાને આપવાની. કેમ? તો અમારે એક ભેંસ અમારી વોટ બેંકમાં આપવાની છે.
આ કાયદેસર લાવવા મેનિફેસ્ટોમાં લખ્યું છે. બોલો, આ હિંમત એમની. હવે આ દેશના નાગરિકને આપણે સમજાવવું જોઈએ કે ના સમજાવવું જોઈએ? ભાઈ, અમે તો તમારી તાકાત વધારવાનું કામ કરી રહ્યા છે, એ તમે ભેગી કરેલી તાકાતને લૂંટવાનું કામ કરવાનું વિચારી રહ્યા છે. ભાઈ,
मोदी जी जो काम ऑन ड्यूटी करते हैं, ऑफ ड्यूटी भी वही सेम काम करते हैं। हालांकि वो अपनी तरफ से कहते हैं मैं अठारह अठारह घंटे काम करता हूं, छोड़ दीजिए उस बात को, लेकिन ऑन ड्यूटी जो काम करते हैं, मतलब जब सरकारी कार्यक्रम में जिसमें होते हैं, उसमें भी राजनीति करने से बाज नहीं आते। अभी कुछ रोज पहले का एक कार्यक्रम था उनका, सरकारी कार्यक्रम था, और उस सरकारी कार्यक्रम में भी वो क्या कह रहे हैं, सरकारी कार्यक्रम के अंदर भी कह रहे हैं कि अगर हम बट गए तो बांटने वाले महफिल सजाएंगे।
कि उसका वोट बैंक तो एक रहेगा, लेकिन बाकी लोग आसानी से बढ़ जाएंगे, टुकड़े हो जाएंगे। इसलिए congress और उसके साथियों का एक ही मिशन है, समाज को बांटो, लोगों को बांटो और सत्ता पर कब्जा करो। इसलिए हमें अतीत से सबक लेना है, हमें हमारी एकता को ही देश की ढाल बनाना है। हमें याद रखना है, अगर हम बटेंगे तो बांटने वाले महफिल सजाएंगे। हमें congress और महाअघाड़ी वालों के मंसूबों को कामयाब नहीं होने देना है। साथियों, जहां जहां congress के कदम पड़ते जाते हैं वहां बंटाधार ही होता है।
कमाल की बात यह है कि इतनी सारी चीजें हमारे सामने हैं। मोदी जी अपने आप को कहते हैं फकीर आदमी हूं, झोला उठा करके चला जाऊंगा। ऐसी जो भाषा का मेरे पास में बहुत सारे शब्द नहीं है और मैं अपने आप में एक तरीके से हिचक भी रहा हूं, मैं बोलना भी नहीं चाहता हूं बहुत सारी चीजें, क्योंकि देश के प्रधानमंत्री को लेकर के हम तो कम से कम लिहाज रखें ना। लेकिन ऐसा कोई उदाहरण हमें देखने को नहीं मिलता है जब देश के किसी भी प्रधानमंत्री ने कुर्सी पर रहते हुए या कुर्सी पर उतर जाने के बाद भी कभी कोई ऐसी बयान, कोई ओछे बयान दिए हो, कभी कोई ऐसा बयान नहीं। लेकिन मोदी जी को आप क्या कहेंगे? सुप्रिया श्रीनेत ने लिखा है, वह आपकी बेटी छीन रहे हैं। जिस देश में बेटी को पूजा जाता है वहां ऐसी घटिया बात सिर्फ और सिर्फ वही आ, वो आदमी बोल सकता है जिसके मन में महिलाओं के लिए रत्ती भर इज्जत नहीं हो।
सोचती थी नरेंद्र मोदी मंगलसूत्र मुजरे से ज्यादा नीचे नहीं गिर सकते हैं, लेकिन वो गिर गए। सुरेंद्र राजपूत ने लिखा, वह आपकी बेटी छीन रहे हैं, ऐसी घटिया सोच कोई कैसे सोच सकता है? अगर आपके पीएम रहते कोई हमारी बेटी छीन सकता है तो लानत है मोदी, मोदी जी आप पर। सुरेंद्र राजपूत का एक और ट्वीट, आपकी बेटी घुसपैठियों को दे देंगे। बात भैंस से शुरू होकर के मंगलसूत्र तक गई और अब मोदी घर की बेटियों को चुनाव में घसीट लाए, अपनी ही बेटियों को बदनाम करने का पाप कर रहे हैं। मोदी जी चुनाव लड़िए, घर की बहू बेटियों की मर्यादा का तो ख्याल रखिए, इतना नीचे मत गिरिए। पूजा त्रिपाठी ने लिखा है, वाह नरेंद्र मोदी जी, जब सोचो कि इससे नीचे कोई क्या ही गिरेगा, आप गलत साबित कर देते हो। ये आपकी रोटी भी छीन लेंगे, आपकी बेटी भी छीन लेंगे। केंद्रीय चुनाव आयोग इस पर एक और ठोस शायरी हो जाए इसी बात पर। लालजी देसाई ने लिखा है, लोकसभा चुनाव में भैंस मंगलसूत्र छीन लेंगे जैसे ओछे और निम्न स्तरीय बयानों के बाद आज मोदी जी ने झारखंड में एक और निंदनीय बयान, आपकी बेटी भी छीन लेंगे, दिया है। मोदी जी नफरत, इतनी नफरत कहां से लाते हो? आखिर ऐसा सब कुछ बोलते हुए भी थकते क्यों नहीं हो? ईसीआई मूक बना कैसे बैठ सकता है? Shame on you PM Modi. अब लोग जो है वो मोदी जी को गरिया रहे हैं, मोदी जी के बारे में कह रहे हैं कि आपको शर्म आनी चाहिए, आप घर की बहन बेटियों को क्यों चुनाव में घसीट करके ले आते हैं। देखिए, अगर प्रधान का भी चुनाव होता है, मतलब गांव का भी अगर चुनाव होता है, सरपंच का चुनाव होता है, कम से कम लोग जो है वो लिहाज करते हैं बहन बेटियों का। सरपंची के चुनाव में भी परिवार की बहन बेटियों को नहीं छेड़ा जाता है। सरपंची के चुनाव में कई बार ऐसा होता है सिर्फ उठ जाते हैं, लेकिन बहन बेटियां जहां पर आके खड़ी होती हैं आदमी पीछे हट जाता है। कितना ही बड़ा अपने आप में बाहुबली क्यों ना हो, लेकिन किसी परिवार की अगर बहन बेटी आकर के आगे खड़ी हो जाए तो बाहुबली पीछे हट जाता है। ये इस देश की परंपरा रही है। बड़े बड़े गुंडे देखे हमने, फिल्मों में भी देखा है, बाकी रियल में भी देखा है। खूब बड़े से बड़ा गुंडा, नामचीन गुंडा, वो जो है वो घर पर आ जाए गोली मारने के लिए कुछ भी, तो उसके सामने अगर कोई महिला आके खड़ी हो जाए, वो उस परिवार की मां हो सकती है, पत्नी हो सकती है, बेटी हो सकती है, तो गुंडा भी जो है वो पीछे हट जाता है। लेकिन देखिए साहब, यहां पर कैसे जो है वो बहन बेटियों के नाम पर चुनाव लड़ा जा रहा है।
देखिए जरूर और लोगों को दिखाइए, ताकि लोगों को पता चले कि एक चुनाव को जीतने के लिए कितने जो है वो नीचता के रिकॉर्ड तोड़े जा रहे हैं। आप लोग क्या सोचते हैं नीचे कमेंट बॉक्स में लिख करके जरूर बताइए। इस वीडियो को शेयर कीजिए और इसी तरह की तमाम खबरों के लिए online news india को सब्सक्राइब कीजिए। आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।